हेलो फ्रेंद्स आइम चीबा एंड वल्कम तो मैं चैनल आज मैं रिव्यू लेके आई हूँ ग्लाइको सिक्स के बारे में जो कि ए ग्लाइकॉलिक आसिड क्रीम है इसको बनाया है माइक्रो लैब लिमिटेड ने जो कि एक इंडिया की मैनुफाक्टरिंग यूनिट है आप देख सकते हैं यहां पर और यह 30 ग्राम के ट्यू पाकिंग में आता है बेसिकली वर्क करता है आक्ने पिंपल मार्क्स को हटाने में पिग्मेंटेशन, हाइपर पिग्मेंटेशन, सन डामेज, रिंकल्स, स्कीन एजिंग इन सब को हटाने के लिए बहुत ही जाधा बेनेफिट है इसको आपको लगाना है, फर्स्ट वीक में आप इसको लगाएं तीन से चार दिन और सेकंड वीक में आप इसको डिली लगा सकते हैं इसका एक और एक वेरियंट आता है 12% में, क्योंकि मैं एक बिगनर थी, मैं ट्राइ करना चाह रही थी, तो मैंने 6% से ट्राइ किया, और मैं आप सब को भी यही अड्वाइस करूंगी, कि आप पहले 6% से ही ट्राइ करें, देखें कि आपका स्किन कैसे रियाट कर रहा है, उस क्योंकि वो आपके जो अंडूराइ एरिया होता है, बहुत थिन होता है, बहुत सेंसिटिव होता है, तो आप उसको अगॉइड करे, और इनिशियली आपको तोड़ा सा एक तिंग्लिंग सेसेशन होगा, तोड़ा सा लगएगा कि आपको तिंगल कर रहा है, तो don't worry, this is how it's working glycolic acid और ओवरनाइट आप रखे सुवे मौनिंग में face wash कर ले और आप एक अच्छा सा sun block लगाए जिसका SPF at least you know 40 हो 40 30 to 40 आप रखे broad spectrum हो बहुत ही अच्छा coverage हो और अगर आप मैं personally यह आप यह लगा रहा शुरू कर रहे हैं तो आप कोई और क्रीम ना यूज़ करें आप इसको simple रखे रात में यह लगाए और सुवे एक अच्छा सा इसको आप बच्चों से दूर रखे और यह बेसिकली वर्क कैसे करेगा आपकी स्किन को पहले तो यह ड्राइ करेगा उसके बाद आपका जो स्किन का फर्स लेयर वो उसको हटाएगा तो विंडर्स में आपने देखा होगा किसी सी का कि बहुत ही जादा फ्लीकी स्किन हो ज आपका जो फर्स लेयर ऑफ स्किन है वो निकल जाएगा और आपको एक बहुत ही अच्छा स्किन और बहुत ही अच्छा स्किन टेक्स्चर स्मूध स्किन दिखेगा बाद में बहुत ही ब्राइटनेस दिखेगा और 90% आपका जितना भी प्रॉब्लम है फेस का उसको चले ज भी स्किन खेगा जो उचरेटा है वो आपका बहुत ही ब्राइक्नेस और बहुत ही सकिन हो जाएक की खाल करा क्यों पर्स बिखे अन्यानिशिंक अच्छा किन तपश करेगा अब को बहुत अच्छा रिजर्ट दो और नारिश करदेगा तो आपकी जैसे को एक ता स्था को ये बहुत ही अच्छा सॉस है क्योंकि जो end kliniks में होता है कि महा पर जो chemical फील होता है या ग्लाकॉलिक पील होता है बहुत ही जादा परसेंटेज होता है और परसेनली इत स्कैज मी तो मैं नहीं चारी थे कि कुछ मैं हाइँ क्लिनिक्स में जाके मैं इसा कराऊं तो मैं I wanted to try this ताकि घर पे ही बैठे आपका पीलिंग भी हो जाए आपको कोई side effect भी ना हो and special advice for those जो कि जिसका भी sensitive skin है प्लीज आप पहले dermatologist से पूछ ले उसके बाद ही आप इसको use करें क्योंकि जो भी मैं review करती हूँ वो personal based review होता है मेरा मैं इसको use कर चुकी हूँ इसलिए मैं कह रही हूँ इसने मुझे बहुत अच्छा result दिया है मैं इसको डेढ़ दो महिना use किय हुआ है तो it has given me a good result and that's why I am here with a review और आप कोई भी doubt हो तो please आप मुझसे comment करके पूछे अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो please make sure इसको like करें subscribe करें और bell icon को hit करें ताकि आपको notification मिले जब भी मैं एक नया video upload कर रही हूँ comment करें और मुझे suggestions दें मुझे कुछ पूछना है इसके बारे में तो आप पूछ सकते हैं तो यह है friends आप try करना इसको it will give you a lot of difference so that's it friends I hope you like it and enjoy